पहले हैदराबाद में Munawar Faruqui का कार्यक्रम होना था, उसको लेकर के हैदराबाद के विधायक टी राजा सिंह ने विरोध किया। उस विरोध के बावजूद भी हैदराबाद में भारी संख्या में पुलिस बल लगा करके Munawar Faruqui का जो कार्यक्रम था वो करवाया गया। और अब 28 तारीख को Munawar Faruqui Delhi में आ रहे हैं। बताया जा रहा है Delhi में भी उनका कार्यक्रम होना है। अब Delhi में कार्यक्रम होने से ठीक पहले यहाँ के जो हिंदू संगठन है वो लगातार उसका विरोध कर रहे हैं और उस कार्यक्रम को रोकने की मांग कर रहे हैं। मेरे साथ तमाम लोग यहाँ पर मौजूद है। सुदर्शन वाहिनी की तरफ से एक पत्र आज दिया गया है। Munawar Faruqui का जो कार्यक्रम Delhi में हो रहा है उसको आखिर आप लोग क्यों नहीं चाहते हैं वो कार्यक्रम, क्योंकि हैदराबाद में इसको लेकर बहुत बवाल मचा और अब Delhi में उनका कार्यक्रम हो रहा है।
अ, सबसे पहले तो मैं इसलिए इस कार्यक्रम को रद्द कराना हमारी पूरी टीम इसलिए चाहती है क्योंकि आपने देखा होगा पूर्व में कॉमेडी स्टैंड अप के नाम पर, कॉमेडी के नाम पर इन्होंने मध्य प्रदेश में भगवान श्री राम का और हमारी जो आराध्य हैं माता सीता का अपमान किया। उन्होंने उन पर अभद्र टिप्पणियाँ की और उनके जो संबंध हैं वो गलत तरीके से लक्ष्मण के साथ भी जोड़े। उसके बाद मध्य प्रदेश का माहौल ख़राब होता है और इनके खिलाफ कंप्लेंट दर्ज होती है और ये जेल काट के आते हैं। उसके बाद ये एक तरीके से बिल्कुल समाप्त हो गए थे। लेकिन फिर एक लॉकअप जो ओटी पे फार्म पे वो आया एक कार्यक्रम, उसमें इनको फिर दोबारा से कंगना रनावत के माध्यम से फिर इनके जो करियर ख़त्म हो गया था उसको फिर दोबारा से पुनर् पुनर् इसका निर्माण कर दिया गया।
आप लोगों ने कोई कंप्लेंट किया है और इस बात में Delhi पुलिस को जानकारी दी कि आप इसका विरोध कर रहे हैं, कार्यक्रम नहीं होने देना चाहते हैं?
जी बिल्कुल दिया है हमने, उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि जब ये व्यक्ति मध्य प्रदेश में जाता है वहाँ दंगे फैलते हैं, वहाँ पर माहौल ख़राब होता है। यही व्यक्ति अभी रिसेंट में तीन चार दिन पहले हैदराबाद जाता है तो हैदराबाद का माहौल आपने देखा किस तरीके से गरमाया हुआ और कहीं ना कहीं वहाँ का जो माहौल है वो बिगड़ा, आपसी भाईचारा ख़त्म हुआ वहाँ पर। इसी तरीके से हम चाहते हैं कि जो Delhi में जो भाईचारा बना हुआ है, क्योंकि पूर्व में Delhi ने बहुत बड़ा दंगा झेला है और अब Delhi ऐसी कोई भी घटना झेलने के लायक नहीं है।
और भी लोग हैं यहाँ पर, ये देखिए इनके हाथों में ये पत्र है, डीसीपी को भी इस बात की जानकारी दी गई है। Munawar Faruqui की अगर बात करें, Delhi में जो कार्यक्रम उनका किया जा रहा है, डेट आ चुकी है, 28 तारीख को एक कार्यक्रम है। आप लोग कह रहे हैं कि कार्यक्रम नहीं होने देंगे, लेकिन Delhi पुलिस ने तो परमिशन दे रखी है उसके कार्यक्रम की।
देखिए, हम उसी पे हम लोग आ रहे हैं कि जितने भी संगठन हैं सभी अपने तरफ से लेटर लगा रहे हैं कि भाई किसी तरीके से इनके प्रोग्राम को स्थगित किया जाए, क्योंकि जो पूर्व में जो दंगे हुए थे 2020 की, तो उस तरीके के हालात हम दोबारा नहीं चाहते हैं।
हालात आप बदलना दोबारा नहीं चाहते। ये बताइए कि हैदराबाद की जो घटना हुई है, क्या उसके बाद मुझे आपको लगता है कि Delhi इससे सीख लेगी?
जी बिल्कुल लेनी भी चाहिए और हमारा भी यही बस और कोई वो नहीं है, हमारा भी यही है कि इनको किसी भी तरीके से इस प्रोग्राम को रद्द किया जाए ताकि यहाँ का माहौल ना बिगड़े।
बिल्कुल। मैं के साथ गौरव मिश्रा, News India, Delhi.